Hello friends, welcome to modern classes. देखिए, हम लोग इस सीरीज में पढ़ रहे हैं percentage को, और percentage के तहत आज हम लोग पढ़ने वाले हैं pariksha me phel pas पर आधारित प्रश्न। इसमें फेल पास पर आधारित प्रश्न कैसे आते हैं, इसी के विषय में हम लोग जनरली जानेंगे कि फेल पास से रिलेटेड कैसे प्रश्न आते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, यदि आप चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करके लेटेस्ट नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते चलेंगे उसी तरह से हम लोग को नए नए प्रकार के क्वेश्चन मिलेंगे। यह कोई जरूरी नहीं है कि जो pariksha me phel pas पर आधारित प्रश्न होंगे, स्टार्टिंग का पहला और जो दूसरा होगा जस्ट उसी को आप देखकर पूरी तरह से सोल्व कर लेंगे, क्योंकि pariksha me phel pas पर आधारित प्रश्न भी बहुत प्रकार के आते हैं, जो कि हम इसमें दस क्वेश्चन के तहत हम समझाने का प्रयास किए हैं कि दस क्वेश्चन में कैसे कैसे प्रश्न आएंगे। चलिए हम लोग देखते हैं पहला प्रश्न इसमें क्या बताया गया है। पहला प्रश्न बताया गया है कि एक छात्र का जो उत्तीर्ण होने के लिए चालीस परसेंट अंक प्राप्त करना उसे जरूरी है, और बताया जा रहा है क्या कि वह सड़सठ अंक पाता है और तेरह अंक से विफल हो जाता है। मतलब एक परीक्षा हो रहा है और एक परीक्षा में उसे चालीस परसेंट अंक क्या है पास होने के लिए चाहिए, मतलब चालीस परसेंट होना ही चाहिए। लेकिन एक लड़का है वह क्या कर रहा है, सड़सठ अंक प्राप्त कर रहा है और क्या कर रहा है कि तेरह अंक से विफल हो जा रहा है, यानी उसे तेरह अंक और कहीं मिल गया होता तो कुल मिलाकर हम ऐसा कहते कि साठ दस सत्तर और दस कितना हो जाएगा अस्सी, यानी अस्सी नंबर यदि पूरा पूरा मिला होता तो पास हो गया होता। और यह बात क्या कहा जा रहा है, केवल पास होने की बात कही जा रही है, यानी यही हमारा क्या है, पासिंग मार्क है। ठीक है, इस बात को थोड़ा समझा जाए तो ऐसा हम कहा, कह सकते हैं कि जो चालीस परसेंट भी हमारा क्या है, पासिंग percentage है। ठीक है, तो ये जो पासिंग percentage है ऐसा कहें तो ये जो पासिंग percentage चालीस परसेंट है वही जो वैल्यू है बताया जा रहा है कि इसको अस्सी को, तो हम ऐसा कह सकते हैं कि जो अस्सी नंबर है वह क्या है, केवल चालीस परसेंट को बता रहा है, इसलिए हम भाग देंगे तो यहाँ से एक परसेंट निकलेगा। हम मल्टीप्लाई कर देंगे अधिकतम संख्या ज्ञात करने के लिए कितना से सौ से, तो चालीस दुना के अस्सी और दो सौ हमारा राइट आंसर बन जाएगा। और दो सौ आपका कौन सा ऑप्शन बनेगा, बी। थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा, इसमें जो भी बात बताता है फेल पास ये सब करने के विषय में, तो यहाँ एक बात आपको जो नोटिस करने वाली बात है कि वह कितना प्राप्त किया है और कितना उसे प्राप्त करना चाहिए था, ये दोनों बात आपको ध्यान रखना चाहिए। और वही उसका क्या हो जाएगा, पासिंग percentage के साथ तुलना करने पर एक परसेंट का वैल्यू निकलेगा। आशा करते हैं इस बात को समझे होंगे। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए दोस्तों देखिए, जो हमारा अगला प्रश्न है, बताया जा रहा है कि दो विद्यार्थी ने एक परीक्षा दी और उनमें से एक ने दूसरे से क्या किया है, बारह अंक अधिक प्राप्त किया है। चलिए इसमें दो लोग हैं तो ऐसा हम मान लेते हैं कि जो पहला है वह यक्स प्राप्त कर रहा है अंक, और जो दूसरा है वह दूसरा क्या कर रहा है, वह यक्स प्लस बारह अंक प्राप्त किया, ऐसा मान लेते हैं। तब हमसे क्या कहा जा रहा है कि और उनमें से सॉरी और जो है उनके अंक हैं वह दोनों के अंकों के योग से का साठ प्रतिशत है। यानी कि जो दूसरा वाला प्राप्त किया है ए वाला, यानी यक्स प्लस बारह जो है वह क्या है, दोनों के अंकों के योग का साठ प्रतिशत है। यानी यक्स प्लस यक्स प्लस बारह, यानी देखिए इसको आप इस तरह से बनाइएगा तभी जाके मतलब आसानी से इसको बना सकते हैं, नहीं तो फिर ज़्यादा लंबा चला जाएगा। और इनका जो साठ प्रतिशत है वही क्या है, जो दूसरा वाला पाया है उसके बराबर है, ठीक है। यदि इसको हम सोल्व करें तो क्या हो जाएगा, यक्स प्लस बारह बराबर, जब इसको सोल्व किया जाए तो क्या हो जाएगा, दो यक्स प्लस बारह, और उसके बाद यहाँ से बीस तिहाई साठ हो जाएगा, और बीस पाँचे सौ हो जाएगा। यानी हमको पाँच से मल्टीप्लाई ऊपर करना होगा, यानी ऐसा कहें तो तीन बटा पाँच हुआ, पाँच का मल्टीप्लाई ऊपर करेंगे तो क्या होगा, पाँच यक्स और प्लस क्या हो जाएगा, बारह पाँचे साठ हो जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा, हाँ तीन दुना के ए वाला और ए वाले मल्टीप्लाई करेंगे तीन दुना के छः यक्स, फिर प्लस बारह तिहाई छत्तीस। इसको हम इधर ट्रांसफ़र करेंगे तो माइनस यक्स होगा हमारा, और उसके बाद साठ को जब उधर ट्रांसफ़र करेंगे तो हमारा क्या होगा, साठ घटेगा, यानी कि कितना बचेगा भाई, तो माइनस छत्तीस घटेगा तो छत्तीस चार चालीस, यानी कि चौबीस, क्या बचेगा माइनस चौबीस, और माइनस को माइनस से काट सकते हैं, यहाँ जो माइनस है तो यहाँ से हमारा यक्स बराबर क्या निकल के आएगा, चौबीस। यानी हम कह सकते हैं कि पहले वाले को कितना मिला, यहाँ क्या मिलेगा भाई, इसको चौबीस मिलेगा, और जो दूसरा वाला है उसको क्या मिलेगा, दूसरा वाले को छत्तीस मिलेगा, यानी कि चौबीस में बारह जोड़ के मिलेगा। पह, ये पहला वाला हो गया, ये दूसरा वाला। आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, छत्तीस और चौबीस, इसमें हमारा उल्टा है, उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। अब ध्यान दीजिएगा हमारा जो अगला प्रश्न है वह क्या है, ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा। देखिए हमारा जो अगला प्रश्न है यह कुछ इस प्रकार से बताया जा रहा है कि एक कक्षा में दो सेक्शन है, कितना, दो सेक्शन है, और उनमें बीस और तीस विद्यार्थी हैं, यानी दो कक्षा है। देखिए यहाँ हम मान लेते हैं हमारा पहला कक्षा है यहाँ, यहाँ एक दूसरा कक्षा है, ठीक है, और पहले में बीस विद्यार्थी हैं, दूसरे में तीस विद्यार्थी हैं, और बताया जा रहा है कि इन सेक्शन में उत्तीर्ण विद्यार्थियों का प्रतिशत साठ क्रमशः कितना है, साठ, अस्सी प्रतिशत है और साठ प्रतिशत है। यानी पहले में कितना पास हुए हैं भाई, तो अस्सी प्रतिशत पास हुए हैं, और जो दूसरे में है हम आपकी जगह यहाँ अस्सी प्रतिशत है, कितना है अस्सी प्रतिशत, और जो दूसरा है उसमें कितना है साठ प्रतिशत है, ऐसा हमें बताया जा रहा है। अब हमके हमको क्या बताया जा रहा है कि पूरी कक्षा में उत्तीर्ण विद्यार्थियों का प्रतिशत क्या है, मतलब वो चाहते हैं कि पूरी कक्षा में देखा जाए तो कितने विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए हैं, इनके विषय में पूछा जा रहा है। अब बताइए कि 20 में यदि 20 लड़कों में से 80 परसेंट उत्तीर्ण हैं तो पहले हम देख लेते हैं कि पहले में कितना उत्तीर्ण है भाई। तो पहले में उत्तीर्ण, हम यहाँ क्या लिख रहे हैं, उत्तीर्ण।
ठीक है, पहले में उत्तीर्ण है वह कितना है, तो 20 का 80 प्रतिशत मतलब 20 गुणे अस्सी बटा सौ, डबल जीरो से डबल जीरो ऐसे काट सकते हैं हम ऐसे करके, तो आठ दुना के सोलह पहले में पास हुए हैं। यदि दूसरे में देखा जाए तो कितना है भाई, तीस में साठ प्रतिशत पास हुए हैं। तीस में साठ प्रतिशत का मतलब जीरो से जीरो, जीरो से जीरो कैंसिल करेंगे तो छः त्रि अठारह, कितना अठारह, यानी पहले में बारह बच्चे, सोलह बच्चे और बाद वाले में यानी कि दूसरे वाले में अठारह बच्चे, दोनों मिलकर कितने पास हुए हैं तो आप जोड़ दीजिए इनको, सोलह दस छब्बीस, छब्बीस चार तीस चार चौंतीस, कितना चौंतीस बच्चे टोटल पास हुए हैं। टोटल कितना है भाई, तो टोटल यहाँ से देख लीजिए इन दोनों को निकाल के, तो तीस बीस पचास, यानी पचास बच्चों में से चौंतीस बच्चे क्या हैं, पास हुए हैं। तब हमें क्या बता रहा है कि हमें बताइए कितना परसेंट पास है, तो चौंतीस बटा में क्या करना होगा आपको पचास, यानी उसको percentage में कन्वर्ट करने के लिए, यानी पास प्रतिशत, पास प्रतिशत ज्ञात करने के लिए ऐसा करेंगे तो पचास दुना के सौ और चौंतीस दुना कितना हो जाएगा अड़सठ, अड़सठ प्रतिशत आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर बन जाएगा। कौन सा है, इसमें दो ऑप्शन लिखा गया है गलती से, तो आप ए या बी दोनों किसी को एक को सही मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए देखिए हमारा अगला जो प्रश्न है, बताया जा रहा है कि एक स्कूल में अस्सी और साठ छात्र लगातार दो वर्ष दो अन, दो वर्ष अंतिम परीक्षा में बैठे हैं, जिनमें से क्रमशः साठ प्रतिशत और क्या है अस्सी प्रतिशत पास हुए। मतलब कि दो साल बैठे हैं तो पहले से, बार में जब अस्सी लड़के जब बैठे थे पहले साल में, पहले साल में क्या थे अस्सी लड़के जब बैठे थे तो उस समय साठ प्रतिशत पास हुए थे, और जब दूसरे साल में साठ बच्चे बैठे थे तो क्या पाया गया कि अस्सी प्रतिशत पास हुए हैं। तब हमसे क्या कहा जा रहा है, तो पास हुए तो पास हुए छात्रों का औसत दर प्रतिशत क्या है। आपको कुल मिलाकर बात जैसे पिछला वाला क्वेश्चन था जस्ट उसी के आधार पर इसमें भी कहा जा रहा है कि आप यहाँ बताइए कि कितना परसेंट पास हुए हैं। तो ध्यान दीजिएगा, यदि इसको आप कन्वर्ट कीजिएगा percentage में, मतलब यहाँ से सॉरी इसमें कितना परसेंट पास हुए हैं, यदि पहले वाले को देखा जाए तो आप क्या बताइएगा, इसके बटा में सौ लिखिएगा और डबल जीरो से काट के छः आठ अड़तालीस लिखिएगा यहाँ, इसका वैल्यू भी अड़तालीस होगा। और यहाँ भी देखिए बटा में जब हम सौ लिख के भाग देंगे तो यहाँ से क्या होगा, छः आठ अड़तालीस ही होगा और अड़तालीस हमारा राइट आंसर, सॉरी अड़तालीस हमारा इसमें भी और इसमें भी क्या हुआ अड़तालीस बच्चे पास हुए हैं पहले वाले एग्जाम पहले साल भी और दूसरे साल भी। और कह रहा है कि तो बताइए कि पास हुए छात्र का औसत दर प्रतिशत क्या है। तो ध्यान दीजिएगा दोनों में कितने लड़के पास हुए थे भाई, दोनों में देखिए यहाँ से क्या यहाँ बताया जा रहा है कि जो दोनों में लड़के हैं वह आठ और छः कितना हुआ आठ छः चौदह, यानी एक सौ चालीस बच्चे थे, यानी दोनों परीक्षा को मिलाकर, और दोनों में जो पास हुए हैं कितना, छियानवे, अड़तालीस गुना कितना होगा, छियानवे, छियानवे पास हुए। तब हमको इसी को क्या कह रहा है, कन्वर्ट कीजिए percentage में। तो क्या करना है आपको, छियानवे बटा में एक सौ चालीस मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड करना है। आपको करना क्या होगा, जीरो से जीरो कैंसिल कीजिए, सात से यदि हम काटेंगे तो सॉरी सात से तो नहीं कटेगा, दो से एक बार और काट लेते हैं, दो से सात बार में और दो से अड़तालीस, ये कटेगा तो कितना होगा, ऊपर वाला अड़तालीस। देखिए अब हम यहाँ कह सकते हैं कि 480 बटा में हमारा सात हुआ। आपका ऑप्शन मिक्स फ्रैक्शन में दिया है इसलिए आपको कन्वर्ट करना होगा। काटेंगे तो कैसे काटेंगे, तो सात से सात पाँच पैंतीस, सात छः के बयालीस, यहाँ से क्या बचेगा भाई, तो बयालीस के बाद छः बचेगा और यहाँ साठ, बयालीस से छः और साठ हो जाएगा, यानी कि आ, फिर क्या हो जाएगा साठ मतलब सात आठ छप्पन, यहाँ से बचेगा क्या चार, और बटा में क्या हो जाएगा सात, और इतना परसेंट आपका क्या राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही है भाई, तो ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। पहले की अपेक्षा कुछ हम अच्छा लिख पा रहे हैं, इसके लिए हमें थोड़ा खुशी महसूस हो रहा है। बाकी आप अपनी खुशी को जाहिर कीजिएगा। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए जो हमारा अगला क्वेश्चन है, बताया जा रहा है कि एक तिमाही परीक्षा में एक विद्या विद्यार्थी को 30 परसेंट अंक प्राप्त हुए और वह 12 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। ध्यान दीजिएगा क्या है कि 30 परसेंट एक बच्चा है, वह क्या कर रहा है, 30 परसेंट अंक प्राप्त कर रहा है, लेकिन वह फेल हो जा रहा है। क्या यहाँ हो जा रहा है, फेल हो जा रहा है। कितना अंकों से भाई, तो बताइएगा 12 अंक से। कितना, 12 अंक से, 12 अंक से फेल हो जा रहा है। फिर क्या बताया कि उसी परीक्षा में एक अन्य विद्यार्थी है, यानी कोई दूसरा लड़का है, यहाँ है, ये हमारा क्या है, पहला लड़का है, एक दूसरा लड़का यहाँ है, वो क्या कर रहा है, चालीस परसेंट अंक प्राप्त किया। क्या किया है, चालीस प्रतिशत अंक प्राप्त किया है, और वह क्या है कि वह उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम अंक से अट्ठाईस अंक अधिक ला दिया है। मतलब यह पास हो गया है। क्या हुआ है, पास हो गया है। और पास होने के साथ साथ यह काम क्या किया है कि प्लस कर दिया है अट्ठाईस अंक, मतलब जितना उसे लाना चाहिए था उससे अट्ठाईस अंक ज़्यादा ला दिया है। ठीक है, यानी पास वाला जो न्यूनतम अंक था उससे अट्ठाईस अंक ज़्यादा ला दिया है। तब हमसे कह रहा है कि उस परीक्षा में पूर्णांक कितना है, पूर्णांक मतलब पूरा पेपर वह कितना नंबर का है। इसको देखा जाए तो थोड़ा सा हम कल्पना कर रहे हैं, इन दोनों बच्चों के लिए एक बात फिक्स है कि एक ऐसा बिंदु है यहाँ जिस बिंदु में कि तीस परसेंट में यदि यह बारह अंक ला देता तो इस बिंदु पर पहुंच जाता, मतलब वह पास वाले बिंदु पर पहुंच जाता। पहला व्यक्ति जो है, पहला लड़का है। जो दूसरा लड़का है वह चालीस परसेंट अंक प्राप्त किया है। यदि यह अट्ठाईस अंक जो ज़्यादा लाया है, यदि अट्ठाईस अंक ज़्यादा नहीं लाता, यानी अट्ठाईस अंक कम लाता, तो वह भी कहाँ रहता, इसी पॉइंट पर रहता। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि तीस परसेंट और चालीस परसेंट के बीच में जो डिस्टेंस है वह बारह अंक अधिक लाकर, यानी कि यहाँ से बारह अंक बढ़ना पड़ेगा और यहाँ से अट्ठाईस अंक घटना पड़ेगा। हालांकि यहाँ माइनस लिखना चाहिए हमें, लेकिन हम आपको यहाँ दिखाने के लिए लिख, लिख रहे हैं कि इस बिंदु से इधर की जो डिस्टेंस है वह बारह है और यहाँ से इस चालीस का दूरी कितना है, अट्ठाईस है, और दोनों मिलाकर हम कहें तो कितना है, बीस दस तीस दस चालीस, यानी कि चालीस अंक का गैप है। दोनों में कितना का गैप है, चालीस अंक का गैप है। और percentage के हिसाब से देखा जाए तो दोनों में दस प्रतिशत का गैप है, मतलब यह तीस परसेंट आया है, लाया है नंबर, और यह क्या है, चालीस परसेंट लाया है। जो दस परसेंट का गैप है वह क्या है, चालीस नंबर को बता रहा है। तो जो हमारा सौ परसेंट है वह कितना को बताएगा, क्योंकि दस नंबर सॉरी दस परसेंट चालीस को बता दिया, तो जो सौ परसेंट है वह क्या होगा, चार सौ को बताएगा। कैसे करेंगे इसको, दस चालीस बटा में हम दस करेंगे, एक परसेंट निकलेगा, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। तो ये आसान भी था, हालांकि चार सौ हम इसको कह सकते हैं। कौन सा आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हमें देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है। कहा जा रहा है कि एक विद्यार्थी को किसी परीक्षा में 20 प्रतिशत अंक प्राप्त हुए हैं, वह 30 अंकों से फेल हो गया है। क्या किया है, 30 अंक से फेल हो गया है। एक चलिए लड़का है, वह कितना परसेंट आया भाई उसका, 20 परसेंट आया है। वह कितना कम लाया भाई, तो 30 अंकों से फेल हो गया, इसका मतलब 30 अंक कम ला दिया है। उसका एक पॉइंट यहाँ होगा जो कि 30 अंक और ला दिया होता तो यहाँ आता और यहाँ क्या हो जाता, पास हो जाता। और क्या कह रहा है कि यदि आ, किंतु यदि वह बत्तीस परसेंट लाता तो प्राप्त अंक जो प्राप्त यदि बत्तीस परसेंट अंक प्राप्त करता तो न्यूनतम उत्तीर्णांक है उससे बयालीस अंक अधिक हो जाता। मतलब यही जो लड़का है यदि वह बत्तीस परसेंट ला देता, कितना, बत्तीस परसेंट ला देता तो वह कितना अधिक हो जाता भाई, तो जो पहला वाला लड़का है, यानी एक इसमें तो एक ही लड़का है, वह कितना अधिक लाता, बयालीस नंबर। बात को समझने का प्रयास कीजिएगा, हम क्या कह रहे हैं, जब बीस परसेंट ला रहा है तो तीस नंबर की उसे कमी महसूस हो रही है, फेल हो जा रहा है। यदि वह बयालीस नंबर मतलब लाया, सॉरी बत्तीस परसेंट ला दिया है, तब देखा जा रहा है कि वह उसके अपने न्यूनतम उत्तीर्णांक से, मतलब जितना नंबर पास होने वाला है उससे क्या है, बयालीस अंक ज़्यादा ला दिया है। नहीं, हम यहाँ percentage, यहाँ देखिए आपको बस यही नोटिस करना है कि यहाँ जो percentage का अंतर है वो हम देख रहे हैं बारह प्रतिशत का अंतर है, और यहाँ जो नंबर का अंतर है, नंबर यहाँ से तीस अधिक बढ़ना होगा, यहाँ से चालीस बढ़ गया है, सॉरी बयालीस, तो चालीस तीस सत्तर दो बहत्तर, यानी बहत्तर अंक का अंतर है। अब बहत्तर अंक जो है वह किसको बता रहा है, यहाँ यहाँ आपके बारह परसेंट को बता रहा है। ऐसा हम कह सकते हैं कि बारह परसेंट का जो वैल्यू है वह कितना है, बहत्तर है। तो एक परसेंट का वैल्यू क्या होगा, तो बारह पाँच साठ, बारह छः बहत्तर, यानी एक परसेंट का जो वैल्यू है वह कितना होगा, छः होगा। और परीक्षा में कभी भी पेपर हो रहा है तो पूरा सौ परसेंट का होता है, जिसमें कि बीस परसेंट यहाँ तीस परसेंट यहाँ लाया गया है। तो सौ परसेंट का हमको वैल्यू पूछा जा रहा है, माफ़ कीजिएगा यहाँ क्या है, उत्तीर्णांकों का प्रतिशत पूछा जा रहा है। क्या है, यदि पूरा पेपर पूछता तो हम सौ परसेंट निकालते, लेकिन यहाँ क्या पूछा जा रहा है, उत्तीर्णांक। तो उत्तीर्णांक को ज्ञात करने के लिए हम ऐसा काम कर ले रहे हैं कि यहाँ बीस परसेंट निकाल दीजिए या तो बत्तीस परसेंट निकाल दीजिए। पहले बीस परसेंट से पर हम बताते हैं कैसे, एक परसेंट का वैल्यू छः है तो बीस परसेंट का वैल्यू क्या होगा, तो बीस गुणे छः होगा। अब बीस छः के 120 होगा। यानी यहाँ जो 20 परसेंट लाने का मतलब है कि 120 लाया जा रहा है और 30 की कमी है। यदि 30 नंबर और आ जाए तो वह उत्तीर्णांक के पास पहुंच जाएगा। तो 30 नंबर हम और जोड़ देते हैं, यहाँ हुआ क्या 150, और 150 आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। हालांकि हम इस बात को यहाँ भी लिख देते हैं 150 अंक क्या है, उत्तीर्णांक है, उत्तीर्णांक है, ठीक है। उत्तीर्णांक मतलब पासिंग मार्क है। आप यहाँ से भी निकाल सकते हैं, यानी 20 परसेंट का वैल्यू निकाल के उसमें 30 ऐड कर दीजिए, क्योंकि आपको पता है कि 30 नंबर ही जो है वह क्या है, इसको फेल कर दिया है। या दूसरा तरीका है कि आप 32 परसेंट का वैल्यू निकालिए और उसके बाद 42 को उसमें से घटा दीजिए, क्योंकि 42 नंबर अधिक आ गया है इसके उत्तीर्णांक से, ठीक है, यानी पासिंग मार्क से 42 अधिक आ गया है। तो आप चाहें तो इसको ऐसे निकाल सकते हैं कि बयालीस बत्तीस परसेंट का जो वैल्यू है उसको निकालने के लिए एक परसेंट का वैल्यू छः गुणे बत्तीस कर दीजिएगा, तो बत्तीस में छः से गुणा करेंगे छः दुना के बारह और छः अट्ठारह, ये कितना हो जाएगा एक सौ बानवे। और एक सौ बानवे में से क्या करना है आपको, बयालीस को घटाना है। बयालीस को आप कर दीजिए घटा, यहाँ से हो जाएगा जीरो और यहाँ से हो जाएगा पाँच एक। यहाँ भी पासिंग मार्क आपको उतना ही आ रहा है। आशा करते हैं इस बात को आप समझे होंगे। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बाकी आप लोग यह भी हमें बताइए ज़रूर कि जो हमारा पिछला वीडियो मतलब में हम पढ़ाए हैं उसमें आप लोग को व्हाइट बोर्ड में पढ़ाए हैं, आप लोग थोड़ा सा एक बार बताइएगा कि आपको यहाँ पढ़ने में मज़ा आ रहा है या वहाँ, जहाँ कहिएगा वहाँ कंटिन्यू करेंगे। साथ ही साथ इसमें हम इसको लेने का मेन पर्पस था कि हम साइंस इसमें आप लोग को पढ़ा सकें, क्योंकि साइंस में बहुत सारी बातों को व्हाइट बोर्ड पर जब लिखा जाता है तो उसमें थोड़ा लिखने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, बहुत ज़्यादा समय इन्वेस्ट होता है। इसमें हम डायरेक्ट इसको कंप्यूटराइज तरीका से लिख कर डायरेक्ट क्लियर कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कि एक परीक्षा में उन्नीस प्रतिशत विद्यार्थी गणित में और दस प्रतिशत विद्यार्थी अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए, अनुत्तीर्ण हुए। यहाँ अनुत्तीर्ण है, फेल होने के विषय में कहा जा रहा है। तब कहा जा रहा है कि सारे विद्यार्थियों में सात प्रतिशत दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हुए, तो दोनों विषयों में उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की संख्या क्या है, समझिएगा। इसको हम लोग वेन डायग्राम से बनाते हैं। क्या? Venn diagram, Venn diagram से हम बनाते हैं। वेन डायग्राम क्या होता है भाई, पहले इसमें जितने सब्जेक्ट दिए हैं उनका गोला बनाइए, ऐसे करके गोला एक बनाइए और दूसरा गोला ऐसे करके बनाइए। पहला गोला जो है वह किसके लिए भाई, तो गणित के लिए है, और दूसरा गोला किसके लिए है, अंग्रेजी के लिए है। तो पहले को गणित के लिए हम क्या करेंगे, मैथ लिख देते हैं यहाँ, और इंग्लिश के लिए हम ऐसा करके ई बना देते हैं, ठीक है। कहा क्या जा रहा है कि गणित में दस प्रतिशत विद्यार्थी, माफ़ कीजिएगा, हाँ, उन्नीस प्रतिशत विद्यार्थी गणित में है और दस प्रतिशत विद्यार्थी अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए हैं। उन्नीस प्रतिशत यहाँ है, हम यहाँ उन्नीस लिख रहे हैं, और उसके बाद यहाँ जो है वह क्या है, एक प्रतिशत है, और उसके बाद जो दस प्रतिशत है क्या है, इंग्लिश में अनुत्तीर्ण है। सात प्रतिशत विद्यार्थी हैं जो कि दोनों में अनुत्तीर्ण हुए हैं। सात प्रतिशत हम यहाँ लिख दे रहे हैं, यहाँ दोनों का ये जो कटिंग पॉइंट है, इसको हम लोग क्या करेंगे, दोनों विषयों में जो व्यक्ति अनुत्तीर्ण हो रहे हैं यानी पार्टिसिपेट हो रहे हैं उनको हम लोग यहाँ लिखेंगे। फिर कह रहा है दोनों विषयों में उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों की संख्या क्या है। आप यह थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिएगा कि यहाँ उन्नीस परसेंट है, यहाँ सात परसेंट है, तो आप बताइए इस पूरे गोले में कितना आना चाहिए, तो मैथ यदि उन्नीस परसेंट है तो उन्नीस परसेंट आना चाहिए। तो क्या हम यहाँ बारह परसेंट लिख सकते हैं क्या, क्योंकि जब हम बारह परसेंट लिखेंगे तो बारह और सात इस गोले में उन्नीस परसेंट फरी आ जाएगा। यहाँ सात परसेंट है तो यहाँ हमको क्या लिखना चाहिए, हमें तीन परसेंट लिखना चाहिए, क्योंकि सात और तीन कितना हो जाएगा, टोटल दस परसेंट हो जाएगा। समझ पा रहे हैं? यदि हम टोटल बातों को मिलाकर कहें तो यह जो भी डायग्राम बनाया गया है वह फेल होने वालों के लिए बनाया गया है। क्या फेल होने वालों के लिए बनाया गया है। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि बारह और सात तीन दस, और दस में बारह जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, बाईस। बाईस प्रतिशत लोग यहाँ से फेल हो जा रहे हैं। तो हमारे पास बचे कितने भाई, तो आप देखेंगे कि सौ प्रतिशत विद्यार्थी परीक्षा दे रहे थे, जिसमें से कुल मिलाकर देखा जा रहा है कि बाईस परसेंट लोग फेल हो गए। तो हमारे पास बचे कितने भाई, तो हमारे पास बचे अठहत्तर परसेंट, जो कि क्या है, पास हैं। क्या है, पास हैं। और पास वालों की जो संख्या है सभी विद्यार्थियों का अठहत्तर परसेंट आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो हमारा अगला क्वेश्चन है, बताया जा रहा है कि एक परीक्षा में प्रति सौ अंक के तीन विषय हैं, मतलब सौ सौ अंक के तीन विषय, पहले भी, दूसरे भी और तीसरे भी, ऐसे करके है। और एक छात्र पहले विषय में साठ प्रतिशत अंक अर्जित करता है, साठ प्रतिशत मतलब साठ अंक, और दूसरे विषय में क्या कर रहा है, अस्सी अंक अर्जित कर रहा है। कह रहा है कि कुल मिलाकर सत्तर प्रतिशत अंक अर्जित कर रहा है। कितना, कुल मिलाकर सत्तर प्रतिशत अंक अर्जित कर रहा है। तब बताया जाए कि तीसरे में वह कितना प्रतिशत अंक अर्जित किया। देखिए कुल मिलाकर यदि सत्तर प्रतिशत अंक अर्जित कर रहा है तो ध्यान दीजिएगा कुल मिलाकर तीन सौ अंक होंगे, उसमें यदि सत्तर प्रतिशत अंक अर्जित कर रहा है तो सत्तर प्रतिशत का मतलब होता है कि ऐसे काट दें यदि तो सात तरीके इक्कीस यानी कि दो सौ दस अंक अर्जित कर रहा है। लेकिन हम यहाँ देखें यदि हम तो यहाँ से जो दोनों का आ, मिलने से आठ छः कितना होगा, चौदह, एक सौ चालीस अंक ही प्राप्त हो रहा है। तो जो बाकी अंक होंगे यानी एक दो सौ दस में से वो कहाँ से प्राप्त हुआ होगा, यहाँ से। तो कितना दो सौ दस में से कितना इसमें चाहिए भाई, और तो छः एक सात यानी सत्तर अंक हमें और चाहिए। जो सत्तर अंक होगा यदि इसमें पा लेगा तो तीनों का मिला के यहाँ से देखा जाए तो तीनों का कितना हो जाएगा, दो सौ दस हो जाएगा। समझ पा रहे हैं? तो इस प्रकार से आप इसको बना सकते हैं। देखिए ये सब लॉजिकल क्वेश्चन है। आप सोच रहे हैं कि हर क्वेश्चन के लिए मेथड, हर क्वेश्चन के लिए नियम, तो कोई मतलब ये ज़रूरी नहीं होता है। आप एक बार कॉन्सेप्ट सीखिए और कॉन्सेप्ट को अप्लाई करते रहिए। चलिए हम लोग इसको नेक्स्ट, इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए जो हमारा अगला क्वेश्चन है, बताया जा रहा है किसी परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले होने के लिए विद्यार्थियों को छत्तीस अंक अवश्य प्राप्त करने चाहिए। मतलब आपको पास करना है तो हम ऐसा कह देते हैं कि पासिंग मार्क, आ, ऐसे कहें तो क्या है, पासिंग मार्क हमें क्या चाहिए है भाई, तो आपको लाना है छत्तीस परसेंट अंक लाना ही लाना है। और क्या है कि एक सौ नब्बे अंक प्राप्त करने वाला जो विद्यार्थी है वह पैंतीस अंकों से फेल हो जा रहा है। क्या है कि एक लड़का है जो कि कितना एक सौ नब्बे अंक प्राप्त कर रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी पैंतीस अंक से वह कम रह गया, मतलब पैंतीस अंक कम लाया है इसलिए वह क्या है, फेल हो गया है। तब परीक्षा का पूर्णांक क्या है, यह बात समझिएगा कि एक सौ नब्बे अंक ला के यदि पैंतीस अंक और ला दिया होता तो वह कितना ला दिया होता, छत्तीस परसेंट ला दिया होता, तभी तो पास माना जाता। नहीं समझ पा रहे हैं तो इस बात को फिर समझिए, एक सौ नब्बे लाया है, पैंतीस अंक यदि और लाता तो उसका जो नंबर है वह पासिंग मार्क के आ, पास चला जाता, इसका मतलब छत्तीस परसेंट पर चला जाता। तो हमें छत्तीस परसेंट का वैल्यू जब पता चल जा रहा है तो हम परीक्षा में पूर्णांक पूर्णांक यानी कि सौ प्रतिशत का वैल्यू हम आसानी से निकाल सकते हैं। तो इसको यदि हम ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा भाई, तो आप देखिए दो सौ पच्चीस होगा क्या, दोनों को जोड़ने पर दो सौ पच्चीस हुआ। यह क्या है, यह बता रहा है छत्तीस परसेंट को। हम आपको बताए हैं कि कभी भी किसी percentage का वैल्यू पता चल जा रहा है तो उस percentage से हम भाग देते हैं, यानी छत्तीस परसेंट से भाग देंगे तो हमारा एक परसेंट निकलेगा, मल्टीप्लाई कर देंगे हम हंड्रेड से तो हमारा हंड्रेड परसेंट निकल जाएगा। इसको हम लोग काटते हैं भाई, तो चार से काट देते हैं, चार नवा छत्तीस हो जाएगा, चार से पच्चीस बार में कट जाएगा, और नौ से इसको कटाते हैं तो नौ दूना के अट्ठारह हो जाएगा, यहाँ से चार बचेगा, नौ पाँच पैंतालीस, पच्चीस में पच्चीस से गुणा करेंगे तो कितना आएगा भाई, छः सौ पच्चीस आएगा, और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए हमारा जो अगला प्रश्न है वह बताया जा रहा है कि एक उम्मीदवार को किसी परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए चालीस परसेंट अंक चाहिए, मतलब इसका जो पासिंग मार्क है क्या है भाई, तो पासिंग मार्क हमारा है क्या, चालीस परसेंट है। आगे बताया जा रहा है कि यदि 220 अंक प्राप्त करने वाला उम्मीदवार 20 अंकों से अनुत्तीर्ण हो जाता है, मतलब दो सौ, देखिए जस्ट वैसा ही क्वेश्चन है, 220 अंक पाने के बाद भी 20 अंकों से क्या है, अनुत्तीर्ण हो जा रहा है, तब कह रहा है कि उस परीक्षा का अधिकतम अंक कहता है ज्ञात कीजिए। अधिकतम अंक मतलब उसका अधिक से अधिक क्या अंक होगा भाई, तो 100 परसेंट अंक होगा, और 100 परसेंट को ही ज्ञात करना है। तो आप 220 में 20 को अब ऐड कीजिएगा, यानी कि 20 नंबर और ला देगा तो 40 परसेंट के बराबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 40 प्रतिशत के बराबर हो जाएगा। यानी हम ऐसा कह सकते हैं कि इन दोनों को ऐड करने पर जो 240 होगा वह किसको बताएगा, 40 परसेंट को बताएगा। तो आप कह सकते हैं कि सर ऐसा काम कीजिए कि 240 में 40 से भाग दीजिए और एक परसेंट हमारा निकल जाएगा, मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से तो हमारा 100 परसेंट निकल जाएगा। जीरो से जीरो कैंसिल करके चार छः के चौबीस, छः बार में कटेंगे तो यहाँ से जो हमारा रिजल्ट निकलेगा वह क्या निकलेगा, 600। हम कह सकते हैं कि 600 ही हमारा क्या है, टोटल नंबर है। आशा करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से हम जो भी कुछ आपको बताने का प्रयास किए हैं आप समझ पाए होंगे। यदि ऐसा है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।